Hi guys, welcome to MyOnlineCA. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MSME registration के बारे में। जी हाँ, तो इस वीडियो में गाइस हम लोग जानने वाले हैं कि MSME registration होता क्या है, इसके क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, किन किन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको लाइव पूरा का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे ज़रूर देखिएगा और अगर आपको अपने बिजनेस के लिए कोई भी यहाँ पे लीगल टैक्स या कंसल्टेंट की रिक्वायरमेंट है, लिंक मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आखिर ये MSME registration होता क्या है। आपने कई बार सुना होगा जब भी आप बिजनेस शुरू कर रहे होते हैं आपको एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन चाहिए होता है। तो देखिए ये जो एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन है वो कुछ भी नहीं, वही जो है बेसिकली उद्यम का रजिस्ट्रेशन भी कहलाता है और उसी को उद्योग आधार का रजिस्ट्रेशन भी कहते हैं। तो देखिए अगर मैं 2015 के पहले की बात करूँ तो नॉर्मली जो भी प्रोप्राइटरशिप हम लोग स्टार्ट करते थे वो सिंपली क्या करते थे, एक MSME registration का सर्टिफिकेट ले लेते हैं। उसके बाद में क्या हुआ, 2015 के बाद में गवर्नमेंट ने कुछ रूल्स अनाउंस किए और उसका जो नाम था वो चेंज करके उद्योग आधार कर दिया और उसका प्रोसेस भी एकदम सिंप्लीफाई बना दिया। उसके बाद में गाइस कोविड के टाइम पे जब गवर्नमेंट ने यहाँ पे काफ़ी सारी अनाउंसमेंट की बिजनेस के लिए स्पेशली, तब उन लोगों ने क्या किया, इस उद्योग आधार को भी चेंज करके उन लोगों ने एक नया पोर्टल बना दिया जिसको आज की डेट में हम लोग उद्यम रजिस्ट्रेशन बोलते हैं। तो अल्टीमेटली अगर घुमा फिरा के अगर मैं बात करूँ तो ये जो एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन होता है वो अल्टीमेटली उद्यम रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कहलाता है। ये सिंपली एक ना सेल्फ सर्टिफिकेट बेसिस पे जो है सर्टिफिकेट होता है जिसपे कोई भी आपको अप्रूवल वगैरह नहीं मिलती है। Ministry of micro and small medium enterprise इसको यहाँ पे इशू करता है। इसको इशू करने का मकसद ये होता है कि इसके ऊपर एक यूनिक रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन होता है, प्लस इस सर्टिफिकेट के बेस पे आपके बिजनेस को क्लासीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या कर रखा है गवर्नमेंट ने, टर्नओवर और जो भी इन्वेस्टमेंट होता है बिजनेस के अंदर उसके बेस के ऊपर एक डेफिनेशन बना बना रखी है कि भाई ये वाले जो बिजनेस होंगे वो माइक्रो बिजनेस होंगे, ये वाले बिजनेस स्मॉल होंगे, ये वाले मीडियम एंटरप्राइज कहलाएंगे। तो इस तरह से आपको इस सर्टिफिकेट के साथ में एक जो है बेसिकली डिफाइन कर दिया जाता है कि आप इस टाइप के बिजनेस के अंदर यहाँ पे फॉल करते हैं। अगर गाइस यहाँ पे मैं बेनिफिट्स की बात करूँ कि एमएसएमई और उद्यम रजिस्ट्रेशन के बेसिकली प्रैक्टिकल के अंदर क्या क्या बेनिफिट्स है, तो देखिए पहली चीज़ ये प्रैक्टिकल के अंदर जब आप ट्रेडमार्क के लिए अप्लाई करते हैं तो जो प्राइवेट कंपनीज होती है, एलएलपी होती है, ओपीसी होती है, पार्टनरशिप फर्म्स होती है, तो वहाँ पे जो गवर्नमेंट फीस होती है वो नौ हज़ार रुपये होती है। लेकिन अगर आपके पास में ये वाला सर्टिफिकेट है तो आपके लिए फिर फीस जो है मात्र चार हज़ार पाँच सौ रुपये होती है। वहीं पे गाइस सेकंड बेनिफिट आपको ये मिल जाता है कि आपने मुद्रा लोन स्कीम के बारे में सुना होगा, तो वहाँ पे भी आपको ये सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आपको एक collateral free basically business loan की रिक्वायरमेंट है तो उस केस में भी आपको चाहिए होगा। साथ में गाइस अगर आप पेटेंट वगैरह भी करवाते हैं तो वहाँ पे भी आपको सब्सिडी वगैरह मिल जाती है। प्लस साथ में जो प्रोप्राइटरशिप फर्म वाले बिजनेस होते हैं या स्मॉल बिजनेस होते हैं, कई बैंक जो है इस सर्टिफिकेट के बेस पे आपका करंट अकाउंट भी यहाँ पे ओपन कर देते हैं। साथ में गाइस आप जो सपोर्टिव लाइसेंस लेते हैं जैसे कि जीएसटी हो गया, आईसी कोड हो गया, फूड लाइसेंस वगैरह हो गया, तो वहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिल जाता है इस टाइप के सर्टिफिकेट को अपलोड करने का, तो उसमें भी ये मददगार यहाँ पे साबित होता है। साथ में गाइस जितने भी गवर्नमेंट के टेंडर्स होते हैं जो स्मॉल बिजनेस के लिए होते हैं स्पेशली, तो वहाँ पे भी अगर आपको पार्टिसिपेट करना है, जैम पोर्टल के थ्रू आपको बिडिंग वगैरह लगानी है, तो वहाँ पे भी आपको ये सर्टिफिकेट वगैरह चाहिए होगा। साथ में गाइस यहाँ पे जो डिले पेमेंट्स होते हैं, एक एक्ट होता है बेसिकली डिले पेमेंट का, तो अगर गवर्नमेंट टेंडर के थ्रू आपको कोई टेंडर मिला हुआ है, उसके पेमेंट के अंदर अगर आपको आपको डिले हो रहा है तो उसके अगेंस्ट भी आपको प्रोटेक्शन मिल जाता है अगर ये वाला सर्टिफिकेट आपके पास में है तो। साथ में गाइस इसको as a legal entity proof भी माना जाता है बिजनेस के लिए, यानी कहीं पे भी आपको प्रूफ करना है कि मैं बिजनेस चला रहा हूं, आप ये सर्टिफिकेट किसी को भी दिखा सकते हो। अब गाइस अगर मैं बात करूं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी, तो सिंपली दो डॉक्यूमेंट चाहिए, पैन कार्ड चाहिए, आधार कार्ड चाहिए और आधार नंबर आपका मोबाइल नंबर के साथ में लिंक होना चाहिए। पहले इसके लिए जीएसटी यहाँ पे कंपलसरी था, लेकिन एक नोटिफिकेशन निकाल के उन्होंने इसको रिमूव कर दिया है, यानी भी हाल फिलहाल सिर्फ आपको पैन और आधार की रिक्वायरमेंट है। तो चलिए गाइस मैं प्रोसेस की बात करूँ, एमएसएमई के प्रोसेस क्या रहेगा, तो देखिए इसके लिए मैं ऑलरेडी उद्यम के ऊपर एक अच्छा खासा वीडियो बना चुका हूँ स्टेप बाय स्टेप, इसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिर भी हम मैं एक बार जो है क्विकली आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए गाइस इसके लिए सबसे पहले आपको उद्यम रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट के ऊपर जाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको दो टैब्स मिलने वाली है, तो यहाँ पे जो फर्स्ट टैब है, यानी कि अगर आपने पहले कभी भी रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो उसकी टैब मिलेगी। सेकंड जो टैब मिलेगी, अगर आप ऑलरेडी यहाँ पे उद्योग आधार के अंदर रजिस्ट्रेशन थे और कन्वर्ट कराना चाहते थे उसकी टैब मिलेगी। तो अगर आप फ्रेश है तो आप सिंपली फर्स्ट लिंक के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको यार सिंपली अपना आधार नंबर डालना है और नेम ऑफ the entrepreneur डालना है और आपका सिंपली एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालने के बाद में ये सिंपली इसको वैलिडेट कर देता है। तो गाइस जैसे आप वैलिडेट करोगे ये पूरी एक एप्लीकेशन यहाँ पे आपके सामने खोल देगा, एक एप्लीकेशन फॉर्म होगा और इस एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर सबसे पहले आपको लीगल एंटिटी चूज करनी पड़ती है। अगर आप प्रोप्राइटर है तो प्रोप्राइटरशिप फर्म चूज कर सकते हैं, पार्टनरशिप या प्राइवेट कंपनी वगैरह है तो आपको पैन नंबर भी भाई उसी का डालना पड़ेगा, लेकिन प्रोप्राइटरशिप के केस में आपका जो पर्सनल पैन कार्ड नंबर वगैरह होता है वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद में गाइस ये तो कुछ यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि आपके पास में जीएसटी नंबर है कि नहीं है, आपने आईटीआर वगैरह फाइल की नहीं है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको यस और नो के अंदर सिंपली यहाँ पे जवाब देने हैं। इसके बाद में गाइस ये आपसे बेसिकली आपकी सोशल कैटेगरी पूछेगा कि आप जनरल में आते हैं, एससी एसटी कैटेगरी, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे कई सारे बेनिफिट्स वगैरह भी आपको मिलते हैं गवर्नमेंट स्कीम्स में। फिर आपका जेंडर हो गया, आप डिसेबल है कि नहीं है, प्लस आपका नेम ऑफ द एंटरप्राइज यानी कि आपका जो फर्म का नाम है वो यहाँ पे क्या रहेगा। अगर प्रोप्राइटरशिप फर्म चला रहे हो तो कोई सा भी यहाँ पे नाम रख सकते हो, जो भी आपका फर्म का नाम होगा, जो भी ट्रेड नेम होगा वो आप रख सकते हो। अगर प्राइवेट कंपनी है या पार्टनरशिप है या एलएलपी वगैरह है तो उसके अंदर आपने जो भी नाम रखा हुआ है वो आप यहाँ पे नाम रख सकते हो। और जो प्लांट नेम है, यूनिट नेम है, अगर आप एक मैन्युफैक्चरर हो तो उसके अंदर भी वही आएगा। प्लस अगर आपके मल्टीपल प्लांट्स है तो ये आपको ऑप्शन भी देता है कि यहाँ पे आप मल्टीपल प्लांट्स और यूनिट्स यहाँ पे ऐड करवा सकते हो। गाइस यहाँ पे लोकेशन ऑफ द प्लांट्स भी आता है, तो यहाँ पे सिंपली आपका जो भी बिजनेस का एड्रेस होगा वो आप यहाँ पे डाल सकते हो, तो वहां पे कोई भी फेरफार बदलने की जरूरत नहीं है। अगर मल्टीपल प्लांट्स है तो अलग अलग एड्रेस का भी यहाँ पे आपको ये ऑप्शन प्रोवाइड कर देता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे ये ऑफिस ऑफ द एंटरप्राइज पूछेगा कि आपके ऑफिस का एड्रेस वगैरह क्या है, तो आपका ऑब्वियसली बात है अगर आप प्रोप्राइटरशिप चला रहे हो तो आपका एक सिंगल एड्रेस होगा, वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। फिर ये पूछेगा कि आपके पास पहले से कोई सर्टिफिकेट है या नहीं है प्रीवियस यूएम का, तो अगर नहीं है तो आप नॉट एप्लीकेबल चूज कर सकते हो, अगर है तो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर डाल सकते हो।
फिर उसके बाद में आपको स्टेटस ऑफ the enterprise यानी कि कब से आप अपना बिजनेस यहाँ पे रजिस्टर कर रहे हैं या कब से आप शुरुआत वगैरह कर रहे हैं, आपने प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया नहीं कर दिया है, तो ये ऐसे कुछ बेसिक से क्वेश्चन है, उसकी डेट्स वगैरह ये पूछता है। और लास्ट में आपको बैंक की डिटेल्स डालनी पड़ती है जिसमें आप अपनी सेविंग या फिर अगर आपने करंट अकाउंट खुलवा रखा है तो उसका simply account number, IFSC code वगैरह डाल सकते हो। उसके बाद में गाइस ये आपसे एक्टिविटी पूछेगा कि आप सर्विस इंडस्ट्री में हो या फिर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में हो, और उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे एनआईसी कोड वगैरह चूज करने पड़ेंगे। तो अगर लेट सपोज अगर आप सर्विस सेक्टर में हो तो यहाँ पे आपको मेजर एक्टिविटी यहाँ पे चूज आउट करनी है। उसके बाद में यहाँ पे आपको तीन डिजिट डालने हैं बेसिकली। तो आप यहाँ पे अगर लेट सपोज कोई भी कीवर्ड डालेंगे तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे काफी सारी सर्विस की या फिर प्रोडक्ट्स वगैरह की मैन्युफैक्चरिंग की यहाँ पे लिस्ट ओपन हो जाती है और उसमें से आपको एक सिंपली चूज आउट करना पड़ता है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे टेक्नोलॉजी डाला तो उसके रिलेटेड जो भी यहाँ पे जो लिस्ट होती है पूरी की पूरी वो यहाँ पे निकल के आ जाती है और इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में से आपको सिंपली अपनी प्रोडक्ट या सर्विस की लिस्ट यहाँ पे फाइंड आउट करके चूज आउट करनी पड़ती है और उसका सिंपली एक एनआईसी कोड यहाँ पे एंटर होता है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे नंबर ऑफ द पर्सन कितने आपके काम करते हैं, मेल्स कितने हैं, फीमेल्स कितने हैं, फिर आपने कितना इन्वेस्टमेंट वगैरह लगा रखा है। अगर आपकी आईटीआर में मेंशन है तो ये ऑटोमेटिकली पिकअप कर लेगा, वरना आप यहाँ पे मैनुअली वगैरह डाल सकते हैं। टर्नओवर कितना है आपका पिछले साल का वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपसे दो क्वेश्चन और पूछेगा कि आपको जैम पोर्टल यानी कि जो गवर्नमेंट का टेंडर का पोर्टल है उसके ऊपर अगर आपको रजिस्टर होना है तो आप यहाँ पे येस कर सकते हैं, वरना नो कर सकते हैं। इसके अलावा एक और TIDS का पोर्टल है इनवॉइस डिस्काउंटिंग वगैरह का, तो वहाँ पे भी अगर आप रजिस्टर होना चाहते हैं तो उसको आप येस कर सकते हैं, नो कर सकते हैं। और लास्ट में सिंपली डिक्लेयर करके आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को यहाँ पे सबमिट करना पड़ता है। जैसे यहाँ पे आपकी एक एप्लीकेशन सबमिट हो जाती है उसके बाद में कुछ नहीं करना, सिंपली डायरेक्टली यहाँ पे कोई भी अप्रूवल वगैरह कुछ भी नहीं मिलता, आपका एक उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे जनरेट हो जाता है और सिंपली प्रिंट उद्यम सर्टिफिकेट के ऊपर क्लिक करके आप इंस्टेंटली यहाँ पे अपना सर्टिफिकेट भी जो है जनरेट कर सकते हो। मतलब ये एक सेल्फ जो भी आपने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है उसी के बेसिस पे आपका ये पूरा सर्टिफिकेट यहाँ पे जनरेट हो जाता है। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों को कोई भी यहाँ पे कंसल्टेंसी है, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है उद्यम को रजिस्ट्रेशन करने के लिए, अगर आपको एक एक्सपर्ट की रिक्वायरमेंट है, प्लस इससे सपोर्टेड जो भी यहाँ पे लिंक्स होगी वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you guys, thank you very much.